खबर बदोगी जिले से हैं जहां सड़क के किनारे एक अग्यात यूवक का शव मिला गए आशंका जताय जा रही है कि हत्या करने के बाद यूवक के शव को सड़क के किनारे सुंसान इलाके में फेका गया गया है मामले में पुलिस के द्वारा जाँच की जा रही है हर्द कंप मच गया इस्थानिय लोगों की सूचना पर मौके पर पुलिस पहुंची पुलिस ने शव को अपने कब जिम्हें ले लिया गए मृतिक यूवक के गले पर कुछ निशान भी है जिसकी वजह से आशंका जताय जा रही है कि यूवक की हत्या हुई है और इसके बाद शव को यहां फेका गया गया पुलिस का कहना है कि पोस्ट माटम रिपोर्ट के बाद ही पता चल सकेगा कि यूवक की मौत कियासा वजह क्या गया पुलिस अधिक शक ने बताया कि मामले में कई बिंदूओं पर जांच किये जा रही है और मिरतक के शिनाक्त कराने के प्रया किया रहा है और साथ ही पोस्ट माटम करवा के उसकी मौत के कारण जानने का प्रियास किया रहा है जैसे ही समझ में आगे जानकारी होगी उस आधार पे आगे कर वेकी ज़ीए परत nano तोर पे लग रहा है बाकी यह चीजह पोस्ट माटम में ळकी में गुम्शुदा की तलाश, नाम आयोशे सिंग और कुमकुम, पितागा नाम विनै सिंग, हुलिया लगबग 17 वर्ष, गोरा रंग, कद लगबग 5 फीट 5 अंच, पहनावा पीले रंग की कुर्ती, काले रंग की लेगी और सफेद रंग का तुपर्ता, दाहीने हाथ में भूरे रंग का पर्स था, उप्रुक्त लड़की दिनांक 11 सतंबर 2021 से दिन शनिवार को लगबग 11 बजे मादो सिंग बाजार में देखी गई थी, जो अभी तक घर वापस नहीं आई, तमाम गोजबीन के बाद अभी तक कोई पता नहीं चल सका, उप्रुक्त लड़की के बारे मे सूचना मिलने पर इस पते पर संपर्क करें, पता है, ग्राम लक्षमणिया और आई जिला भधोगी, और स्क्रीन पर दियेगे नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं, सूचना देने पर 50,000 का इनाम दिया जाएगा, जिसे भी इनका पता चले, जल्द से जल्द हमें संपर्क कर सबस्राइब झाइबाब और स्क्रीन पर भी समय ही।